namaskar doston, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Pooja fashion boutique में। दोस्तों ये देखिए जो मैं पिक दिखा रहा हूँ, तो ये सारी वीडियो मैंने अपलोड की हुई है blouse की cutting की और स्टिचिंग की। तो आप वीडियो को देख करके इसी तरह की cutting और सिलाई करके अपने blouse की फिटिंग दे सकते हैं। और अगर आप इस तरह की फिटिंग दे देंगे तो दोस्तों आप कस्टमर का हो या फिर अपना blouse बनाएंगे तो दोस्तों बहुत ही अच्छी फिटिंग आने वाली है। इस सभी प्रकार की मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है cutting और सिलाई की। तो आप हमारे चैनल में अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की वीडियो पाने के लिए।
इसका देखिए जब गला cutting हो जाता है तो मैं आपको यहाँ पे cutting करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है। इसका जो शोल्डर मैंने cutting किया है तो सिर्फ कितना शोल्डर है ये देखिए, सिर्फ ओनली 10 इंच का शोल्डर आएगा, ठीक है। इसका जबकि शोल्डर 16 इंच का है, आधा इंच तो देखिए हमारा बाजू का दबाव चला जाएगा तो 10 इंच शोल्डर बचता है, ठीक है। यानी इसमें हमने शोल्डर कितना कम किया है, 6 इंच, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सेट कैसे होगा। जब देखिए गला बन जाएगा और ये डॉट प्लेट हमारी जब बन जाती है तो दोस्तों ये देखिए जब डॉट प्लेट इस तरह से बंद करेंगे ना, ध्यान से देखना है आपको। ये देखिए जब डॉट प्लेट इस तरह से हमने बंद कर दिया तो यहाँ पे हमारी शोल्डर कितना आ जाता है, यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है, सोलह, सोलह इंच हमारा शोल्डर तैयार आ चुका है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको blouse की cutting करना है, जो मैं ये तरीका बता रहा हूँ। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो वीडियो आपको ध्यान से देखनी है। तो शुरू करते हैं इसकी cutting. दोस्तों आज मैं जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ ये दोस्तों 4 dot belt blouse की वीडियो है और ये साइज़ की मैंने अभी वीडियो नहीं बनाई, तो इसलिए जो हमारे कमेंट करने वाले हैं कविता चौरसिया जी, इन्होंने कमेंट करके साइज़ भी बताया है। तो इसी साइज़ से मैं blouse की cutting करूंगा और ये 4 dot belt blouse की cutting है। तो दोस्तों एक बार मैं साइज़ समझा देता हूँ। blouse की लंबाई है 15 इंच और इसका शोल्डर है 16 इंच, इसकी जो अपर चेस्ट है 42 इंच है और फुल चेस्ट है जो 44 इंच है। कमर इसकी है 38 इंच, आर्म होल है इसका 19 इंच, फ्रंट का गला है 8 इंच और बैक का गला है 14 इंच। तो दोस्तों ध्यान से देखिएगा, बैक का गला 14 इंच है, ठीक है। तो इसी साइज़ के हिसाब से मैं blouse की cutting बताऊंगा और 4 dot belt blouse की cutting है। तो दोस्तों आप इसी तरह से कमेंट करके आप हमें सुझाव अपना दे सकते हैं और इसी तरह से आपका जो साइज़ है तो वो साइज़ के हिसाब से आप बता सकते हैं। तो मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो आप इसी तरह से कमेंट में हमें सुझाव देते रहिए, ठीक है। तो ये साइज़ में cutting करने के लिए ये देखिए मैंने पेपर ले लिया है। ये जो cutting है दोस्तों पेपर में ही हो पाएगी, डायरेक्ट कपड़े पे आप ट्राई ना करें। अगर डायरेक्ट कपड़े में ट्राई करते हैं तो दोस्तों blouse आपका ख़राब भी हो सकता है। तो अब दोस्तों हम देखिए निशान लगाना शुरू करेंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, तीन सूत यहाँ पे हमें हुक और आई के लिए निशान लगा लेना है, या आप ज़्यादा से ज़्यादा आधा इंच का इधर मार्जिन रख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से रखने के बाद में ये देखिए हमें इस तरह से निशान को कंप्लीट करना है। ये हमने इस तरह से शोल्डर का निशान लगा दिया और उसके बाद में ये देखिए हम यहाँ पे हुक और आई के लिए जो मार्जिन रखते हैं सिलाई का, तो उसके लिए ये हमें निशान लगा देना है, ठीक है। इसके बाद में हमें blouse की लंबाई का निशान लगाना है। तो पंद्रह इंच हमारे blouse की लंबाई है, तो इसमें हम एक इंच प्लस कर लेंगे लंबाई का, जो आधा इंच हम नीचे के लिए दबाव रखते हैं और आधा इंच ऊपर का। तो इस निशान को हमें देखिए इस तरह से कंप्लीट करना है। इसके बाद में इसका हम शोल्डर डाउन करेंगे। तो आपका जितना शोल्डर हो दोस्तों उसको डिवाइड करना है बारह से। तो जब हम सोलह इंच शोल्डर को बारह से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों ये आता है देखिए कितना, सवा इंच में वन पॉइंट एक्स्ट्रा, ठीक है, यानी एक इंच तीन सूत। तो यहाँ पे हमें एक ये निशान लगाना है। तो इस तरह से देखिए हमारा शोल्डर डाउन हो चुका है। शोल्डर को आधा कर लेंगे तो आधा होता है हमारा सोलह इंच का आठ इंच। तो आठ इंच पे हमें एक ये निशान लगाना है। इसमें दोस्तों हम आधा इंच बाजू का दबाव दे देंगे और इसके बाद में ये जो हमारा गला नॉर्मल ब्रॉड रहता है, तो दोस्तों जो आपकी गर्दन हो, गर्दन को आपको नापना है, जैसे कॉलर नापते हैं हम, तो जितना होगा गर्दन की गोलाई उसमें हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो जितना अंक आपका आएगा तो वो आपको यहाँ पे निशान लगाना है। तो तीन इंच हम वन पॉइंट पे एक ये निशान लगाएंगे और ये निशान कंप्लीट करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देखिए हमें इस तरह से ये निशान लगाना है, ठीक है। ये निशान लगाने के बाद में अब एक हम बस्ट पॉइंट का निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम साढ़े ग्यारह इंच पे एक ये निशान लगाएंगे, ये जो हमारी बस्ट पॉइंट की दूरी है। और अब हम ये निशान को इस तरह से लगा देंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान से देखनी है, चौवालीस इंची फुल बस्ट है। ये जब हमारा बैकलेस blouse होता है तो इसमें हम कोई एक्स्ट्रा लूजिंग नहीं देते, जैसे कि एक इंच या दो इंच लूजिंग जैसे ऐड करते हैं सात आठ इंच के गले में, तो इसमें आपको लूजिंग एक भी नहीं ऐड करना, ठीक है। जितना आपका फुल बस्ट हो उसी को आपको नाप में रखना है। और देखना इसमें ऑटोमेटिक किस तरह से कितना इसमें कम हो जाएगा तो वो मैं आपको नाप के लास्ट में दिखाऊंगा, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे साइज़ समझा देता हूँ एक बार। ये देखिए हमारी जो चेस्ट है चौवालीस इंच है, इसमें हमने साढ़े तीन इंच प्लस किया है। ध्यान से देखना है आपको, चौवालीस इंची साइज़ में साढ़े तीन इंच प्लस करना है फ्रंट पल्ले के लिए। ये हम लूजिंग नहीं दे रहे, जो हम फ्रंट पल्ला बड़ा cutting करते हैं और बैक पल्ला छोटा cutting करते हैं तो उसमें हम आपको ये बता रहे हैं, ठीक है। तो चौवालीस इंची में हमने साढ़े तीन इंच प्लस किया तो ये हो गए साढ़े सैंतालीस इंच। साढ़े सैंतालीस का आधा कितना है, पौने चौबीस इंच। तो हमारा जो सामना कटेगा पौने चौबीस इंच का कटेगा। तो अब आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है, बारह इंच में वन पॉइंट कम पे हम यहाँ एक निशान ये लगाएंगे, ठीक है।
अब इस निशान को हमें देखिए शोल्डर के पास में लगाना है। ये निशान हम क्यों लगा रहे हैं दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो वीडियो हमारी पहले की है तो वो आप ध्यान से देख लेना तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, ये निशान इसलिए यहाँ पे शोल्डर के पास में लगाते हैं कि इसी से हमारा पता चलता है कि आर्म होल नीचे की तरफ कितना डाउन होगा, ठीक है। ये हमने पौना इंच यहाँ पे देखिए माइनस कर लिया है। अब दोस्तों ये हम देखिए यहाँ पे नापेंगे, तीन इंच में हमारी दूरी एक पॉइंट कम है, ठीक है। तो यहाँ पे हम रखेंगे तीन इंच में वन पॉइंट कम, ठीक है। और जो आपका आर्म होल होगा तो आर्म होल का आधा निशान लगाना है। तो दोस्तों उन्नीस इंच आर्म होल है तो उन्नीस का आधा होता है साढ़े नौ इंच। तो यहाँ पे देखिए आर्म होल हमारा डाउन हो चुका है, हमें पता चल चुका कि आर्म होल हमारा कितना नीचे की तरफ डाउन होगा, ठीक है। तो इसी तरह से आपको आर्म होल डाउन करना है दोस्तों, एकदम ये परफेक्ट आर्म होल आपका आ जाएगा। अब एक निशान हम यहाँ पे लगा देंगे अपर चेस्ट का भी सेम, जो हमारा फुल बस्ट का है ना, तो अपर चेस्ट के पास में सेम लगाना है, क्योंकि अपर चेस्ट इसकी दो इंच कम है, लेकिन वो किस तरह से कम हो जाएगी तो वो आप वीडियो के लास्ट में देखना ध्यान से। जब इसका मैं शोल्डर कम करूँगा ना तब आपको पता चलेगा कि हाँ ये अपर चेस्ट ऑटोमेटिक किस तरह से कम हो गई, ठीक है। अब ये हमारा निशान कंप्लीट हो गया इस तरह से। अब दोस्तों इसका देखिए बीच सेंटर नापेंगे, जो हमारा फ्रंट का सामना होता है तो साढ़े छः इंच है, साढ़े छः इंच में वन पॉइंट एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो ये सवा तीन से हाफ पॉइंट एक्स्ट्रा पे एक ये निशान लगाना है। इस तरह से निशान लगाने के बाद में ये देखना हमारा शोल्डर कितने पे निशान लगा है, तो जो बाजू का दबाव दे के हमने निशान लगाया तो साढ़े आठ इंच है, तो यहाँ पे हमें आधा इंच माइनस कर लेना है, ठीक है। ये हमने इस तरह से निशान लगा लिया। इसके बाद में ये निशान को और ये निशान को इस तरह से मिलाना है और एक निशान हमें इस तरह से कंप्लीट करना है। इससे देखिएगा आपका आर्म होल है एकदम परफेक्ट आ जाएगा, ना तो कम होगा और ना ज़्यादा। यहाँ से हम एक इंच इधर की तरफ एक निशान लगाएंगे और ये जो हमारा बीच सेंटर है तो यहाँ से देखिए इस निशान से इस निशान तक मिला देना है, ठीक है। इस तरह से जब हम ये मिलाएंगे तो दोस्तों हमारा आर्म होल एकदम कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए हमारा आर्म होल का निशान लग चुका है। इसमें जो हमें सिलाई का दबाव देना होता है तो ये देखिए हमारा सिलाई का मार्जिन इसमें ऐड है, तो आपको एक्स्ट्रा मार्जिन इसमें बिल्कुल भी नहीं देना, ठीक है। आधा इंच हमारा एक कंधी का दबाव इसमें ऐड है तो वो भी नहीं देना। अब इसके हम जो आर्म होल है तो वो नाप लेते हैं। तो ये जो हमने कंधी का दबाव दिया आधा इंच का, तो इस तरह से माइनस करके रखना है, ठीक है। और ये जो अंदर निशान हमने लगाया जहाँ पे हमारी सिलाई लगेगी बाजू के दबाव का, तो इस तरह से दोस्तों हम नापेंगे तो ये देखिए जितना आएगा तो वो दोस्तों ये देखिए ध्यान से, तो ये साढ़े नौ इंच आ रहा है। साढ़े नौ का मतलब डबल करेंगे तो उन्नीस इंच हमारा आर्मोल तैयार आ जाएगा। तो ये देखिए निशान हमारा इस तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों अब देखिए यहाँ पे हमें बस्ट पॉइंट की दूरी का निशान लगाना है। तो जो हमारी फुल बस्ट है ना उसको 10 से डिवाइड करेंगे तो जो अंक आपका प्राप्त होगा तो वो आप निशान लगाना है। या फिर आपने बस्ट पॉइंट की दूरी bust point to bust point अगर नाप रखा है तो उसकी दूरी आप लगा सकते हैं। अगर नहीं नापा तो दोस्तों देखिए जो तरीका मैं बता रहा हूँ, चौवालीस इंची फुल बस्ट है तो उसको 10 से डिवाइड करेंगे, जो अंक आएगा तो वो निशान की दूरी लगाना है। तो ये आ रहा है हमारा 4.4 इंच, ठीक है। तो यहाँ पे हम साढ़े चार इंच पे एक ये निशान लगाएंगे। इसके बाद में हमें लोअर बस्ट का निशान लगाना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो फुल बस्ट है उसको हम 12 से डिवाइड कर देंगे तो वो हमारा बस्ट पॉइंट से लोअर बस्ट का निशान आ जाएगा। तो दो, दोस्तों ये देखिए चवालीस से हमने डिवाइड किया तो 3.6 आ रहा है, यानी पौने चार इंच। तो यहाँ पे हमें इस तरह से पौने चार इंच पे एक निशान ये लगाना है। अब इस निशान को इस तरह से देखिए हम ये कंप्लीट करेंगे। ये निशान को इस तरह से स्ट्रेट लगाएंगे हम यहाँ तक। दोस्तों देखिए कमर है इसकी अड़तीस इंच, तो अड़तीस का चौथा भाग निकालना है। तो अड़तीस का चौथा भाग होता है साढ़े नौ, साढ़े नौ इंच पे हमें ये निशान लगाना है। देखेंगे हमारी ये जो डॉट प्लेट की गहराई है तो वो कितनी है, ठीक है। तो ये ढाई इंच आ रही है। तो दोस्तों ये देखिए सवा इंच हम इधर एक निशान लगा देंगे और सवा इंच इधर की तरफ। तो ये जो हमारी डॉट प्लेट की गहराई है तो वो ऑटोमेटिक आ जाएगी, ठीक है। ये निशान हमने इस तरह से कंप्लीट कर दिया है। अब दोस्तों देखना है एक चीज़, यहाँ पे एक इंच हम ऊपर की तरफ ये एक निशान लगाएंगे और ये निशान लगाने के बाद में दोस्तों यहाँ से हमें फ्रेंच कर्व रखना है। इस तरह से हम फ्रेंच कर्व रख के इस वाले निशान पे इस तरह से मिला देंगे, ठीक है। और मिलाने के बाद में अब आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है, ये जो हमारी देखिए डॉट पॉइंट के आधा इंच हमने ऊपर की तरफ लिया था तो हमें एक निशान यहाँ पे इस तरह से लगा देना है आधा इंच, ठीक है। और इस निशान से डेढ़ इंच की दूरी पे आपको एक निशान ये लगाना है और डेढ़ इंच की दूरी पे इधर भी लगा लेना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से। और दोस्तों यहाँ से भी आपको डेढ़ इंच की दूरी पे यहाँ पे भी लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से ये निशान हमारे इस तरह से कंप्लीट हो जाते हैं। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि इस तरह से ये देखिए एक निशान हम ये लगा देंगे और एक निशान हमें इस तरह से ये लगा देना है। तो दोस्तों ये हो जाती है हमारी सामने वाली डॉट प्लेट, ठीक है। अब जो यहाँ की साइड की डॉट प्लेट है तो ये आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है। यहाँ पे हम इस तरह से एक इंच नीचे की तरफ डाउन करके एक निशान ये लगा देंगे और यहाँ पे आपको सिर्फ आधा इंच की डॉट प्लेट देनी है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं देनी।
ये देखिए हमने आधा इंच की डॉट प्लेट इस तरह से दे दिया है, ठीक है। और एक निशान हमें यहाँ पे लगाना है, इस तरह से ये निशान लगा दिया। अब दोस्तों यहाँ पे भी देखिए आधा इंच की डॉट प्लेट हमें यहाँ पे देना है, ठीक है। ये हमने आधा इंच की डॉट प्लेट यहाँ पे दे दिया। तो इस तरह से ये देखिए हमारा फोर dot belt blouse का निशान कंप्लीट हो चुका है। लेकिन अब क्या है कि ये जब डॉट प्लेट देखिए यहाँ पे बंद करेंगे तो हमारा आर्म होल यहाँ पे छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये दोस्तों देखिए इस तरह से हम जब डॉट प्लेट इसकी बंद करेंगे तो आर्म होल देखिए हमारा हो जाएगा यहाँ पे छोटा। ये देखिए मैं इस तरह से नाप के दिखाता हूँ आपको। ये दोस्तों देखिए अट्ठारह इंच आ रहा है, ठीक है। तो आधा इंच इस तरह से ये कम हो चुका है। तो अब इसे हम किस तरह से इसे प्लस में करेंगे तो वो आपको ध्यान से देखना है यहाँ पे, ठीक है। ये जो हमारा आधा इंच यहाँ पे एक निशान आ रहा है बाजू को दबा होगा, तो दोस्तों यहाँ पे हमें इस तरह से एक निशान लगाना है आधा इंच नीचे की तरफ, और इस निशान को ये देखिए आपको इस तरह से कंप्लीट करना है, या फिर आप इस तरह से भी कर सकते हैं। ये देखिए ये जो निशान लगा हुआ है ना, तो आप इस तरह से ये निशान को एकदम सीधा मिला देंगे ना तो ऑटोमेटिक आपकी जो डॉट प्लेट की यहाँ पे ये माइनस हुआ है तो ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो इस तरह से देखिए रखने के बाद में अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से निशान लगाएंगे। और दोस्तों ये देखिए जो डॉट प्लेट की वजह से ये जो हमारी यहाँ पे आर्म होल कम हो रहा है तो इसको कवर करना है, ठीक है। तो ये देखिए हम निशान को इस तरह से लगाएंगे, ठीक है। तो ये जो हमारा आर्म होल है एकदम परफेक्ट आ जाएगा। अब निशान ये यहाँ पे इस तरह से देना है। अब एक बार हम इसका आर्म होल फिर से नाप लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ से आधा इंच कंधे का दबाव हटा देंगे हम, और ये जो डॉट प्लेट है तो इसे हमें बंद करके ही नापना है, ठीक है। ये इस तरह से हम बंद कर लेंगे, ये देखिए ध्यान से। तो ये दोस्तों देखिए कंप्लीट हमारी हमारी जो आर्म होल है तो एकदम कंप्लीट आ चुकी है। तो इस तरह से आपको आर्म होल की निशान लगाना है। तो दोस्तों एकदम ये देखिए परफेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ से हम क्या करते थे, एक इंच ऊपर की तरफ या सवा इंच या फिर डेढ़ इंच ऊपर की तरफ निशान लगाते थे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान से देखना है, आधा इंच हमारा यहाँ से कम हो गया और आधा इंच यहाँ से कम हो जाएगा, ठीक है। तो एक इंच हमारा ये कम हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, इस तरह से सिर्फ आधा इंच ऊपर की तरफ उठाना है, ठीक है। तो इस तरह से जब हम आधा इंच ऊपर की तरफ इस तरह से निशान लगाएंगे। तो दोस्तों ये जो हमारी डॉट प्लेट बंद होगी तो एकदम परफेक्ट आ जाएगी, ठीक है। आधा इंच यहाँ पे बंद हो जाएगी तो जो सेब है यहाँ पे एकदम सही से आ जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा फ्रंट का निशान कंप्लीट हो चुका है। अब इसे हम cutting कर लेंगे। अब देखिए डॉट प्लेट हमें ये वाली भी बंद करना है, ठीक है। ये इस तरह से जब बंद करते हैं तो दोस्तों देखिए यहाँ पे थोड़ी सी शेप बिगड़ती है क्योंकि अंदर की तरफ मार्जिन इसका चला जाता है। तो यहाँ पे हमें दोबारा से एक निशान ये कंप्लीट कर लेना है और इसमें हम डेढ़ इंच का या फिर आप दो इंच का भी इसमें सिलाई का मार्जिन ये रख सकते हैं साइड में, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये निशान लगा लेना है। अब इसे हमें cutting कर लेना है। तो इस तरह से देखिए फ्रंट हमारा cutting हो चुका है। अब हम दोस्तों बेल्ट की cutting कर लेते हैं पहले और उसके बाद में हम बैक आपको बताएंगे किस तरह से cutting करना है। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं कि ये देखिए जो हमने cutting किया है ना, तो आपको इस तरह से cutting ना करके आप पहले यहाँ से सीधा cutting कर लीजिए। तो इससे क्या है आपको बैक पल्ला cutting करने के लिए आसानी होगी, ठीक है। अगर इस तरह से cutting कर लेते हैं तो फिर मैं आपको तरीका बताता हूँ किस तरह से आपको बैक पल्ले की cutting करना है। अब दोस्तों हम बेल्ट की cutting करेंगे, ठीक है। ये देखिए हमें आधा इंच ये cutting करके ये निकाल देना है। अब दोस्तों यहाँ पे हम एक इंच प्लस कर लेंगे, ठीक है। जो आधा इंच हमारा ऊपर का दबा हो जाएगा, आधा इंच नीचे का। तो इसमें दोस्तों बेल्ट देखिए बहुत कम आएगी, एक इंच हमें इधर भी बढ़ाना है, ठीक है। और इस निशान को ये देखिए इस तरह से हम लगा लेंगे। ये निशान बेल्ट का हमारा कंप्लीट हो जाता है। और अब यहाँ से देखिए हम क्वार्टर इंच इस तरह से डाउन करेंगे इधर, ठीक है। और यहाँ से हम आधा इंच का लेते हैं दबाव तो आधा इंच का, या तीन सूत का लेते हैं तो तीन सूत। इधर ये सिलाई का मार्जिन रख लेना है। अब दोस्तों इसकी जो कमर है वो हम नापेंगे, तो अड़तीस इंची कमर है तो यहाँ से हमें नापना है। तो अड़तीस का चौथा भाग साढ़े नौ, ये हम निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच का इसमें हम एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे। दोस्तों पौना इंच हमारा यहाँ पे देखिए बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा दोस्तों सवा दस इंच। तो यहाँ से हम नापेंगे इस तरह से राउंड करके सवा दस इंच।
तो ये दोस्तों आता है सवा दस इंच, इसमें भी हमें डेढ़ इंच का प्लस कर लेना है। तो इस तरह से दोस्तों ये देखिए बेल्ट हमारी हो जाती है कंप्लीट। तो ये हम बेल्ट की कर लेंगे cutting. तो इस तरह से देखिए फ्रंट का पल्ला हमारा cutting हो चुका है। अब हम बैक पल्ले की cutting कर लेते हैं। ये जो हमने हुक और आई के लिए मार्जिन रखा है तो ये देखिए हमें इस तरह से माइनस कर लेना है और ये निशान से हमें इस तरह से बराबर कट cutting करके निकाल देना है। तो यहाँ से देखिए इस तरह से हम ये हुक वाला मार्जिन इस तरह से बाहर की तरफ निकाल लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमें एक ये शोल्डर का निशान लगाना है, आधा इंच ऊपर की तरफ निशान लगाएंगे हम। इस तरह से निशान लगाने के बाद में फ्रंट वाले भाग को अभी हम हटा के रख देंगे। अब दोस्तों इसमें भी देखिए हमें, तो दोस्तों बैक पल्ले के लिए देखिए चौवालीस इंची चेस्ट में हमने साढ़े तीन इंच माइनस कर दिया, तो ये कितना आया साढ़े चालीस इंच। अब साढ़े चालीस इंच का आधा करेंगे तो दोस्तों कितना हुआ सवा बीस इंच। तो जो हमारा बैक पल्ला है तो सवा बीस इंच का cutting होगा। तो ये आपको अब यहाँ पे ध्यान से देखना है, ठीक है। सवा बीस का आधा होता है दोस्तों दस इंच वन पॉइंट, ठीक है। इस तरह से एक ये निशान हमें लगाना है दस इंच वन पॉइंट। इस तरह से हमने निशान लगा दिया है। अब हमें फ्रंट वाला भाग लेना है। ये देखिए जो हमने आधा इंच ऊपर की तरफ इस तरह से बढ़ा के रखा है तो इसी तरह से रखना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। ये जो हमारा फ्रंट वाला पल्ला है तो ये निशान को बैक वाले निशान पे लेके आना है। तो ये आप किस तरह से लाएंगे तो ये आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है। इस तरह से मत खींचिएगा, नहीं ऐसे आपका गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखिए हम इस तरह से लाएंगे इसे, ठीक है, खींच के यहाँ पे इस तरह से जब लाते हैं तो ये दो, दोस्तों देखिए एकदम यहाँ पे हमारा इस तरह से मिल जाना चाहिए, ठीक है। ये जब मिल जाता है तो यहाँ पे हमें ये देखिए एक निशान यहाँ पे लगा देना, ठीक है। ये निशान जब हमारा लग जाता है तो दोस्तों ये देखिए जो आर्म होल है बैक पल्ले का तो यहाँ पे डाउन हो चुका है। अब इसका सेंटर हम नापेंगे तो ये दोस्तों आ रहा है पौने आठ इंच, तो पौने आठ का चार इंच में वन पॉइंट कम। अब यहाँ पे हमारा शोल्डर है साढ़े आठ इंच, ठीक है। तो यहाँ पे हमें आधा इंच कम करके निशान लगाना है। अब इन दोनों निशानों को इस तरह से मिला देंगे।
ये देखिए इस तरह से निशान जब हमारा मिल जाता है तो दोस्तों ये देखिए दोनों निशानों को अब यहाँ पे हमें इस तरह से मिलाने के बाद में ये देखिए इस शेप दे देना है। अब इसका जो आर्म होल है तो वो हम नाप लेंगे। तो इस तरह से देखिए ये जो सिलाई का मार्जिन है तो ये हमें अलग से ऐड नहीं करना, इसी में ऐड है। तो ये देखिए अंदर वाले निशान पे इस तरह से इंची टेप को रख के इसका जो आर्म होल है तो वो हम नाप लेंगे एक बार। ये दोस्तों ध्यान से देखिएगा, साढ़े नौ इंच बैक का आर्म होल तैयार आ चुका है, फ्रंट का भी हमारा साढ़े नौ था, तो ये टोटल उन्नीस इंची आर्म होल आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से देखिए हमें निशान लगाना है। अब यहाँ पे हमें एक बस्ट पॉइंट का निशान लगा लेंगे जो हमने फ्रंट वाले निशान पे लगाया था, तो ये साढ़े ग्यारह इंच पे निशान हमने इस तरह से लगाया था। और इस निशान को अभी हमने ये निशान टेम्परेली लगाया है, लेकिन अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे देखिए हमें पहले कमर नापनी है इसकी। तो कमर कितनी है, अड़तीस इंच, अड़तीस का चौथा भाग साढ़े नौ, साढ़े नौ इंच पे एक निशान हमें यहाँ पे इस तरह से लगाना है। इस निशान को दोस्तों यहाँ पे अपर चेस्ट वाले निशान से इस तरह से मिला देना है। डीप गले के हिसाब से जब हम blouse की cutting करते हैं तो दोस्तों उसमें जो यहाँ पे देखिए डॉट प्लेट हमारी अभी ये इतनी आ रही, ठीक है, लेकिन हम डॉट प्लेट यहाँ पे अभी नहीं देंगे। जो हमारी कमर होगी तो कमर का ही निशान लगाएंगे। जब इसका शोल्डर कम करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे डॉट प्लेट हमारी आ जाएगी, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से हमने निशान लगा दिया और यहाँ पे एक निशान हम लगा देंगे साढ़े चार इंच पे। ये निशान जब हमारा लग जाता है तो इस निशान को इस तरह से नीचे तक ले जाना है। अब दोस्तों देखिए जो इसकी साइड की लेंथ है तो वो हमें नापनी है, ये बहुत ज़रूरी है। यहाँ से इस तरह से नापेंगे और ये जो हमारी देखिए डॉट प्लेट यहाँ पे डलेगी तो इस तरह से इसको डॉट प्लेट को हमें तैयार कर लेना है, ठीक है। इस तरह से नापेंगे तो लंबाई बढ़ जाएगी, ध्यान से देखिएगा। इस तरह से हम इसे पहले डॉट प्लेट को ख़त्म करेंगे, ठीक है। और इसके बाद में हम लेंगे बेल्ट। बेल्ट लेने के बाद में आधा इंच देखिए हमें ध्यान से देखना है, आधा इंच ये देखिए हमने सिलाई का इसमें मार्जिन दे दिया है। और इस तरह से मार्जिन देने के बाद में ये देखिए आधा इंच इसका मार्जिन, आधा इंच इसका, ठीक है। देने के बाद में एक निशान हमें कहाँ पे लगाना है, ये यहाँ पे। तो इस तरह से हमारे देखिए बैक पल्ले की लंबाई तैयार हो जाएगी, ठीक है। और इस निशान को इस तरह से ये देखिए कंप्लीट करना है। इस तरह से जब कंप्लीट हो जाता है तो ये इसकी देखिए हमें अब cutting कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे हम डेढ़ इंच साइड में मार्जिन ले लेंगे।
अब दोस्तों देखिए जो नीचे की डॉट प्लेट है तो इस तरह से हमें cutting कर देना है, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ऊपर की तरफ से एक दो इंच पे नीचे की तरफ एक ये निशान लगाना है। ये जो हमारी डॉट प्लेट है तो इस निशान को इस निशान से मिला के ये देखिए हमें निशान इस तरह से कंप्लीट कर देना है। तो इस तरह से देखिए निशान हमारा कंप्लीट हो चुका है। हमारा गला डीप है इसका, तो यहाँ से हम पहले नीचे की तरफ चौदह इंच पे एक गले का निशान लगाएंगे। तो चौदह इंच गला है दोस्तों, तो साढ़े चौदह इंच पे एक निशान हमें ये लगाना है, ठीक है। और इस निशान को यहाँ से हम देखिए इस तरह से ये लगा देंगे, ठीक है। तो ये निशान हमारा गला डीप का लग चुका है, लेकिन अब इसमें हमें शोल्डर कितना कम करना है तो वो आपको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यहाँ से हम इसका शोल्डर कम करेंगे तीन इंच, ठीक है। ये हमने शोल्डर कम कर दिया। अब इस निशान को इस वाले निशान से मिलाना है, ठीक है। तो यहाँ तक हम इस तरह से निशान लगा देंगे। तो ये देखिए हमारा बैक एकदम तैयार हो चुका है। अब हमें क्या करना है कि यहाँ से इस तरह से cutting कर देंगे और अब हमें ले लेना है ग्लू, तो इस पे लगा लेंगे हम। ये देखिए इस तरह से हमने ग्लू इसमें लगा लिया है। अब इसे हमें पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो पेस्ट किस तरह से करेंगे, ये देखिए ये निशान है, तो इस निशान पे इस तरह से मिला के हमें ये देखिए पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो बैक पल्ला देखिए हमारा इस तरह से कंप्लीट हो चुका है। और ये अब हम एक्स्ट्रा पार्ट है जो शोल्डर का हमारा, तो ये cutting करके हमने निकाल दिया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है कि आप यहाँ पे कंधी इसकी कितनी रखना चाहते हैं। बैकलेस है तो दोस्तों यहाँ पे पट्टी भी ये देखिए आपकी कम होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम दो इंच की पट्टी रख देते हैं। आपको डेढ़ इंच रखना है तो डेढ़ इंच रख सकते हैं, और अगर आपको ज़्यादा भी रखना है तो ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो दो इंच ये देखिए सिलाई हमें मार्जिन हटा देना है और यहाँ पे भी सिलाई का मार्जिन ले लेना है। तो दो इंची हमें पट्टी रखनी है। तो यहाँ पे आप क्वार्टर इंच दबाते हैं सिलाई के लिए गले में पाइपिंग, तो क्वार्टर इंच मार्जिन रखना है। आधा इंच लेते हैं तो आधा इंच, वैसे क्वार्टर इंच बहुत होता है तो क्वार्टर इंच हम इस तरह से निशान लगा देंगे। तो इस तरह से देखिए दोनों हमने निशान लगा दिए हैं। अब दोस्तों आपको ये देखिए नीचे की तरफ गला कितना ब्रॉड रखना है वो आप अपने हिसाब से निशान लगा सकते हैं। यहाँ पे मैं देखिए निशान लगा देता हूँ साढ़े तीन इंच, वैसे आप चार इंच भी रख सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से ये निशान ज़रूर लगा लीजिएगा। साढ़े तीन इंच पे एक ये निशान लगाऊंगा और इस निशान को ये देखिए इस तरह से मैं लगा के तो ये देखिए इस तरह से मैंने निशान लगा दिया है और अब यहाँ पे हमें गले की शेप दे देना है। तो दोस्तों देखिए बैक का पल्ला हमारा तैयार हो चुका है। अब आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ कि ये देखिए जो हमारी यहाँ पे जो फुल बस्ट के हिसाब से बैक पल्ले का जो निशान लगाया था तो 10 इंच वन पॉइंट पे निशान लगा था। लेकिन अब देखिए यहाँ पे जो अपर चेस्ट है तो हमारी यहाँ पे कितनी आई है, कितनी यानी कम हो चुकी है। तो दोस्तों ये देखिए 9 इंच पे आ रहा है, यानी 18 इंच। दोस्तों 2 इंच यानी सवा दो इंच पूरा कंप्लीट कम हो चुका है बैकलेस गले के हिसाब से, ठीक है। यहाँ पे आना चाहिए था कितना, 10 इंच वन पॉइंट, तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। जब ये गला हमारा यहाँ से कटिंग होगा और ये जब डॉट प्लेट बनेगी दोस्तों ऑटोमेटिक तीरा हमारा वहीं पे सेट हो जाएगा, तो ये गला जाएगा फैल और ये जो आर्म होल का यहाँ पे कम हो रहा है तो ऑटोमेटिक वहाँ पे कवर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से देखिए बैक पल्ले की हमने cutting कर लिया है। अब इसमें फ्रंट का भी काफ़ी रोल अहम है, किस तरह से आपको cutting करना है तो वो आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो ये देखिए हमने 20 सेंटर से इस तरह से cutting कर दिया, ठीक है। 2 इंच पे एक निशान ये लगा देना है और इस निशान को ये जो बस्ट पॉइंट वाला निशान है तो इस तरह से मिलाना है, ठीक है। ये हमने इस तरह से मिला दिया, तो ये निशान हमने इस तरह से लगा दिया है। हमने बैक पल्ले का शोल्डर कितना कम किया था, 3 इंच, तो इसका दोस्तों फ्रंट का कम करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम फ्रंट का पल्ला कम करेंगे सिर्फ 2.5 इंच। आपको ध्यान से देखना है, फ्रंट का पल्ला कम करना है 2.5 इंच, यानी आधा इंच बैक पल्ले से फ्रंट पल्ला ज़्यादा रखना है, वो मैं बताऊंगा किस लिए, ठीक है। तो इस तरह से ये जो हमारी बस्ट पॉइंट वाला निशान है तो इस तरह से इस निशान से इस तरह से मिलाना है और मिलाने के बाद में इस निशान को इस तरह से कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए निशान जब हमारा कंप्लीट हो जाता है तो इसकी हमें देना है करके cutting. तो इस तरह से देखिए ये हमने इसमें ग्लू लगा लिया है। अब आपको क्या करना है कि ये निशान को इस निशान से एकदम सीधा मिला के इसे आपको पेस्ट कर देना, ठीक है। ये हमने इस तरह से मिला लिया है और अब हम इसे इस तरह से पेस्ट कर देंगे। तो दोस्तों ये देखिए हमारा जो फ्रंट का शोल्डर है तो वो कम हो चुका है। हमेशा जब हमारा बैक का गला डीप होता है तो दोस्तों क्या होता है कि बैक का पल्ला तो बहुत फैल जाता है, लेकिन फ्रंट का गला कम डीप होता है तो उसमें क्या है कि ज़्यादा हमारा फ्रंट का सामना नहीं फैलता है। तो दोस्तों इसीलिए ये हमें जो शोल्डर आधा इंच कम करना चाहिए बैक पल्ले के हिसाब से, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।
ये देखिए हमने फ्रंट का जो शोल्डर कम किया तो उसका मार्जिन हमने cutting करके निकाल दिया। अब गला आपको डीप इसमें किस हिसाब से रखना है तो वो आपको मैं बता देता हूँ। बैक पल्ले का जितना हमने गला ब्रॉड रखा है उतना ही हमें फ्रंट का रखना है, ठीक है। इस निशान को ये देखिए इस तरह से हमें आप नीचे की तरफ थोड़ा सा सा कम ब्रॉड कर लेना, क्योंकि ऊपर की तरफ आधा इंच ज़्यादा हो जाता है। इस तरह से निशान लगाने के बाद में दोस्तों इसका जो गले का निशान है तो वो हम लगाएंगे। तो इस तरह से देखिए हमें निशान लगाना है। तो आठ इंच हमारा गला डीप है तो साढ़े आठ इंच पे ये निशान लगाना है, ठीक है। ये निशान को इस तरह से देखिए हमें कंप्लीट करना है। फ्रेंच कर लेंगे इस तरह से, और रखने के बाद में ये जो गले की सेब है तो इस तरह से हमें दे देना है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से देखिए फ्रंट का भी हमारा निशान कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों इसका जो अपर चेस्ट है फ्रंट का तो वो मैं नाप के आपको दिखा देता हूँ। दो इंच का जो मार्जिन था तो वो देखिए बैक पल्ले में हमारा कम से कम दो इंच तो वैसे भी कम हो चुका है, क्योंकि इसमें हमने लूजिंग भी नहीं दिया था। और ये जो फ्रंट का है तो फ्रंट का कितना कम हो गया ये आप देख सकते हैं, ठीक है। इस निशान से हमें इस तरह से नापना है। तो दोस्तों ये आ रहा है पौने ग्यारह इंच, तो मैं यहाँ पे नोट करके रख लेता हूँ। दोस्तों हो जाएगा साढ़े इक्कीस इंच अपर चेस्ट। और बैक का मैं नापता हूँ कितना तैयार आएगा, नौ दूनी अट्ठारह इंच, साढ़े उनतालीस इंची हमारी देखिए अपर चेस्ट इसमें आएगी, ठीक है। क्योंकि जब ये डीप गला है तो फैलेगा ऑटोमेटिक, जो हमारा ये साइज़ है कवर हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है कि इसमें बहुत साइज़ कम हो जा रहा है। तो इसी तरह से आपको cutting करना है, ठीक है, ध्यान से cutting करना है। तो दोस्तों इस तरह से देखिए फोर dot belt blouse की cutting हो चुकी है। अगर आपको फोर dot belt blouse की cutting का तरीका पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब हम नई वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नया लेके, तब तक के लिए नमस्कार।